दोस्तों ये बात तो आप भी जानते हों कि इस धर्ती पर जिसने भी जनम लिया है उसका मरना तो तै है चाहे वो इंसान हो चाहे वो पक्षी हो चाहे वो जानवर है या फिर पेड़ पोदो क्यों ना हो इस धर्ती पर जितने भी living things होते हैं वे सब अपने समय के इसाब से जी होती हैं टोटोज की सबसे बड़ी स्टेंथ उनका कवच होता है तभी बाकी जानवर उनका सिकार नहीं कर पाते हैं इसलिए ये 500-200 सालों तक जीते हैं नम्मर टू बोहेड वेल का मूँ उसकी बॉड़ी से तीन गुना बड़ा होता है अगर उसकी लंबाई की बात करें त तो वो करीब होती है 13 फीट ये पानी के अंदर 9-18 मिट तब बिना सांस लिए रह सकती हैं और तो और ये 500-500 फीट डीप जा सकती हैं समूंदर के अंदर पर कमाल की बात तो ये कि ये वेल स्लो स्वीमर होती है अगर इनके लाइफ की बात करें तो वो करीब होती है 200 साल से ज्यादा नम्मर 3 रेट सी उर्चिन ये चार्टर पैसिविक ओशन में पाई जाती हैं ये समूंदर के अंदर 920 फीट की गहराई में रहती हैं और ये अपने एक्स जून और सितंबर के बीच में देती हैं ये सुन्दर से दिखने वाली जीप करीब 200-200 सालों तक जिन्दा रहते हैं बढ़ते हैं नम्मर 4 की तरफ रफ आय रॉक फिश ये औरेंज कलर की दिखने वाली फिश काफी ज्यादा सुन्दर और एक्ट्रेक्टिव होती है ये ज्यादा से ज्यादा 97-70 मीटर तक बड़ी हो सकती है और तो और इनका वेट करीब 6 kg होता है ये फिश ओवी पैरस होती है और तो और इनको दो नामों से जाना जाता है एक नाम होता है ब्लैक थ्रोट रॉक फिश एक होता है ब्लैक ट्रिप रॉक फिश अगर इनके लाइफ इस्पैन की बात करें तो वो करीब होता है 205 साल से भी ज्यादा नम्मर 5 बताने से पहले अगर आपने हमार जहरीले टीशू होते हैं जिसे कारण इनका मीट काफी टॉक्सिक्स माना जाता है और तो और ये शार को स्लो स्वीमर शार भी बोला जाते हैं अगर हमें इनके स्पीड की बात करें तो वो करीब होती है 2.6 किलोमेटर पर आर ये पानी के अंदर 5000 आजर फीट से भी ज़्यादा गहराई में जा सकते हैं इसलिए इनका सिकार कोई नहीं कर पाता है तबी ये शार्क 200 से 500 सालों तक जिन्दा रहती है दोस्तो कमेंड बताना है क्या आपको ये वीडियो अच्छी लगी